ગુડ મોર્નિંગ વિદ્યાર્થી મિત્રો. આજે આપણે ધોરણ એકમાં હિન્દી વિષય ભણીશું. તો દરેક વિદ્યાર્થી મિત્રોએ પોતપોતાની હિન્દીની સ્વાધ્યાય પોથી કાઢવી અને એમાં પાના નંબર પાસઠ કાઢો. કાઢ્યું દરેક વિદ્યાર્થી મિત્રોએ? તો જો એની અંદર આજે આપણે જે वर्णमाला हमने सीखी है ना, वो अब हम इधर लिखेंगे। देखो इधर लिखा है वर्णमाला એટલે કે મૂળાક્ષર। खाली जगह भरो એટલે કે खाली जगह पूरो। तो जो ये वर्णमाला है उसमें जो खाली जगह जहाँ जहाँ है वहाँ वहाँ आपको जो वर्णमाला आती है वो लिखनी है, क्योंकि आपको क से त्र तक मैंने सिखा दी है पूरी वर्णमाला, इसलिए अब आपको ये आना चाहिए। देखो मैंने इधर लिखा है तो आपने अभी देखा होगा, देखते हो ना आप, तो मैंने लिखा है तो आपको इसी तरह इस स्वाध्याय पोथी में पूरना है और नोट में पूर दो बार एक कक्का मीन्स के वर्णमाला आपको पूरी क से त्र तक लिखनी है। देखो मैं बोलती हूँ, आप ठीक तरह से ध्यान रखना। देखो क और लिखूंगी भी, जो ख लिखा है ना मैंने, ऐसा ख आपको लिखना है। क ख घ घ ड च छ ज झ झ ट ठ ड ढ ण त थ द ध न प फ ब भ म य र ल व श। पहला वाला स, दूसरा वाला, तीसरा वाला। पहला वाला शरबत का स, दूसरा षटकोण का स, तीसरा सर्कस का स, फिर ह, फिर न, क्ष, फिर ग्न और फिर त्र। देखा मैंने बोला और मैंने इधर लिखा है, इसलिए आपको समझ में आ, आ गया होगा कि इस तरह आपको लिखना है। परीक्षा में भी मैं ऐसी खाली जगह आपको भरने के लिए दूंगी तो आपको पूरी कक्का, इसका मतलब एक वर्णमाला पूरी आपको आनी चाहिए। तो ये आप तैयार कर देना। एक बार स्वाध्याय पोथी में लिखना जो खाली जगह है वहाँ, और नोट में दो बार पूरा पूरी वर्णमाला जो व्यंजन वाली है पूरी लिखना क से त्र तक। इधर से ये पूरा जो वर्णमाला है पूरी वर्णमाला वो आप नोट में दो बार लिखना, स्वाध्याय पोथी में जो खाली जगह है वो भरना। अब हम आगे देखेंगे। अब देखो ये क्या है, गिनती। गिनती मीन्स गुजराती में क्या कहते हैं, अंक। हिंदी में गिनती कहते हैं। वो एक दो तीन चार पाँच ऐसे वो गिनती कहते हैं हिंदी में, और गुजराती में अंक कहते हैं, और इंग्लिश में નંબર। તો देखો એ પઢો, સમજો और બોલો. એટલે તમારે શું કરવાનું? વાંચવાનું છે, સમજવાનું છે અને બોલવાનું છે. શું કરવાનું છે? વાંચવાનું છે, સમજવાનું છે અને બોલવાનું છે. તો જો અહીંયા તમને ચિત્રો આપ્યા છે, ચિત્રો દ્વારા તમને સંખ્યા ખબર પડશે. देखो इधर चित्र दिए हैं ना, उसके द्वारा आपको समझ में आएगा कि चित्र कितने हैं, उसके द्वारा आपको गिनती आएगी। देखो ये बतख कितने हैं, तो ए तो देखो इधर इंग्लिश में भी लिखा है और हिंदी में अंक में और शब्द दोनों में लिखा है। तो देखो आपको बोलना है वन, क्या है वन और ये एक और शब्द में एक, और आपको एक लिखकर ऐसी ऊपर લીટી अवश्य करनी है। दरेक शब्द वाले वाक्य है उसमें बोल, बोलो और लिखो तब ऊपर લીટી करनी है। ये शब्द है ना, शब्दों में गिनती लिखे उस पर आपको લીટી अवश्य करनी है। फिर ये क्या है, ये दो है, ये भमड़ा दो है, एक दो, इधर टू लिखा है और शब्द ए अंक में गिन, अंक में गिन, इसके गिनती, ये गिनती में क्या है, दो है और शब्दों में क्या लिखा है हिंदी में दो। फिर ये कितनी बस है, तो एक दो तीन, तीन तो ये थ्री है। इधर हिंदी में गिनती तीन है और ये शब्दों में हिंदी में तीन लिखा है। एक दो तीन चार, ये फोर है। कितने हैं, मेंढक फोर है। इंग्लिश में फोर कहा जाता है, हिंदी में चार और शब्दों में भी चार, हिंदी में शब्दों में भी चार। फिर ये कितने नगारे हैं, एक दो तीन चार पाँच, तो हिंदी में पाँच, गुजरात हिंदी में नहीं, गुजराती में पाँच, हिंदी में फाइव और ए गुजराती में पाँच, हिंदी में पाँच ऐसे लिखते हैं और शब्दों में पाँच ऐसे लिखते हैं और इंग्लिश में क्या लिखते हैं, फाइव, इस तरह फाइव लिखते हैं। फिर एक दो तीन चार पाँच छः, कौन सी गिनती आई, छः, हिंदी में छः ऐसे लिखते हैं अंक में और शब्दों में ऐसे छः और इंग्लिश में सिक्स और गुजराती में छः। पता चला। फिर ये कितनी हथौड़ी है, एक दो तीन चार पाँच छः सात, तो हिंदी में सात ऐसे लिखते हैं अंक में, हिंदी में शब्द में सात ऐसे लिखते हैं और इंग्लिश में सेवन और गुजराती में सात। પછી ये छड़ी कितनी है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, कितनी है, तो एट छड़ी है। इंग्लिश में एट बोलते हैं, गुजराती में आठ और हिंदी में ऐसे आठ लिखते हैं अंक में और शब्दों में ऐसे आठ। फिर ये पतंग कितने हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, कितने पतंग है, नौ पतंग है। हिंदी में नौ ऐसे लिखते हैं और शब्दों में ऐसे नौ लिखते हैं और इंग्लिश में नाइन और गुजराती में नौ। फिर ये क्या है, चम्मच कितनी है, एक दो तीन, फिर से बोलती हूँ, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ और दस। हिंदी में दस ऐसे लिखते हैं अंक में, शब्दों में दस ऐसे लिखते हैं, गुजराती में दस कहा जाता है, गुजराती में दस और इंग्लिश में टेन।
पता चला फर्क क्या है हिंदी गुजराती इंग्लिश में? पता चला ना गिनती हिंदी में, इंग्लिश में नंबर और गुजराती में अंक, पता चला? तो हिंदी में अंक में ऐसे लिखते हैं और शब्दों में ऐसे। तो आपको ये तैयार भी करना है, ये अंक और ये शब्द दोनों वन से टेन, एक से दस तक अंक और एक से दस तक शब्दों में आपको दो दो बार अपनी नोट में लिखना और तैयार करना है। फिर ये देखो, बिंदु मिलाओ એટલે કે टपका जोड़ो, એટલે बिंदु मिलाकर आपको ये अंक बनाने हैं। तो देखो मैंने बनाए हैं ऐसे, जो ऐसे एक, फिर ये दो, फिर ये तीन, फिर ये चार और ये पाँच। ऐसे आपको इधर बिंदु दिए हैं, उसको जोड़कर आपको एक से पाँच तक बनाना है। पता चला? और ये कंप्लीट ये भी करना है, इसलिए आपको टेन तक, ये एक से दस तक आपको पूरी गिनती आ जाए। और ये गिनती में ये पाँच तक लिखा है, वो आपको आपकी स्वाध्याय पोथी में पूरना है। और नोट में गिनती शब्दों में अंक में, એટલે कि गिनती एक से दस तक शब्दों में और अंक में आपको अपनी नोट में दो बार लिखनी है। अब हम आगे देखते हैं। देखो, गिनती करो और नीचे संख्या लिखो। इधर एक गिनती करनी है चित्रों में और नीचे अंक में और शब्द में आपको संख्या लिखनी है। तो देखो, ગણતરી કરો અને નીચેની સંખ્યા લખો। ये कितने स्टार है? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। तो छः स्टार है। तो ऐसे छः शब्दों में भी लिखना है हिंदी में और अंक में ऐसे छः लिखना है। फिर ये दो, तीन, चार, तो चार ऐसे अंक में लिखना है और शब्दों में चार ऐसे लिखना है। फिर ये कितने सफरजन है? एक और दो, तो दो इस तरह आपको लिखना है अंक में और शब्दों में ऐसे। फिर ये कितने पत्ते हैं? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, आठ पत्ते हैं, इसलिए सब अंक में ऐसे आठ और शब्दों में ऐसे आठ। एक, दो, तीन, तीन ऐसे लिखने हैं अंक में और शब्दों में ऐसे। फिर ये कितने बनाना है? केले है एक, एक, दो और तीन, तो तीन अंक में ऐसे लिखते हैं, शब्दों में ऐसे तीन। फिर ये कितनी मछली है? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, तो सात मछलियाँ अंक में ऐसे लिखते हैं, शब्दों में ऐसे। फिर ये चॉकलेट कितनी है? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, तो दस ऐसे अंक में लिखते हैं, शब्द में ऐसे दस लिखते हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच। फिर से करती हूँ, एक, दो, तीन, चार, पाँच, तो शब्द में ऐसे पाँच लिखते हैं और अंक में ऐसे पाँच लिखना है। पता चला? तो ये स्वाध्याय पोथी में जो ये आएगा ना आपके चित्र के नीचे ऐसे ये तो लिखा है, अब ऐसे मैंने इधर लिखा है, तो आपको अपने स्वाध्याय पोथी में ऐसे अपने चित्र में गिनकर नंबर और शब्द में ए नंबर ऐसे लिखना है अंक में और शब्दों में आपको नंबर लिखना है, गिनती लिखनी है। हिंदी में क्या कहते हैं अंक को गिनती। तो गिनती आपको इस चित्र में जो जितने चित्र दिए हैं ऐसे उसको गिन कर अपने नीचे ऐसे खाली जगह दी होगी, चौरस बॉक्स दिया होगा, वहाँ आपको शब्दों और अंक में दोनों में गिनती लिखनी है। और नोट में दोबारा गिनती लिखनी है शब्दों में और अंक में। पता चला ना? आपने मुझे शांति से सुना, उसलिए खूब खूब धन्यवाद।